आज हम आपको बताने वाले हैं pfms में आपने कितना पैसा यूज़ किया है और कितना पैसा आपके account में भी बचा है। जी हाँ, आपने कितना पैसा किस किस vendor को दिया है। तो चलिए शुरू करते हैं डेटा ऑपरेटर की आईडी से। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। किसी भी समस्या के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो हमारी डेटा ऑपरेटर की आईडी ओपन हो चुकी है। इसमें हमें अपनी पत्रांक संख्या से लेकर पेमेंट की सारी डिटेल जानने के लिए सबसे पहले एक्सपेंडिचर के ऑप्शन पर जाना होगा। तो चलिए एक्सपेंडिचर के ऑप्शन पर चलते हैं। एक्सपेंडिचर पर आपको मैनेज पर क्लिक करना है। एक्सपेंडिचर में मैनेज पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह की विंडो खुलकर दिखाई देती है, जिसमें आपने स्कीम में यूपी 113 को सिलेक्ट कर लेना है और स्टेटस में अप्रूव या आल पर क्लिक कर सबमिट पर आपको क्लिक का बटन दबा देना है, सबमिट को दबा देना है। इसके बाद आपको कुछ इस तरीके के पेमेंट्स डिटेल दिखाई देंगी, जिसमें लेफ्ट हैंड पर आपकी ऑर्डर ऑफिस नंबर यानी कि आपकी पत्रांक संख्याएं होती हैं तथा सबसे राइट पर आपको स्टेटस अप्रूव्ड या कैंसिल दिखाई देता है। आपको अप्रूव्ड वाले वे सारे अमाउंट काउंट कर लेने हैं जो आपने एक्सपेंड किए हैं। इस प्रकार अप्रूव्ड वाले वे सारे अमाउंट आपको गिनने के बाद पता चल जाएगा कि आपने कितना अमाउंट खर्च कर लिया है तथा इसको हम एक्सेल में भी काउंट कर सकते हैं, जिसमें हमारे पास नीचे एक्सपोर्ट टू एक्सेल ऑप्शन दिया हुआ है। इसे क्लिक करने के बाद ये सभी डिटेल हमारी एक्सेल में हो जाएंगी तथा हम अमाउंट को गिनने के बाद पता लगा सकते हैं कि हमारे पास कितना खर्चा हो चुका है तथा कितना बचा है। तो चलिए अब हम आगे चलते हैं कि हमें अब हमारे account में कितना पैसा बचा है। तो हमें एक्सपेंडिचर पर आकर ऐड न्यू पर क्लिक करना होगा तथा स्कीम में यूपी 113 सेलेक्ट करना होगा तथा नीचे टोटल अवेलेबल अमाउंट में हम देख पाएंगे कि हमारे पास हमारे खाते में एसएमसी खाते में कितना पैसा बचा है। इस प्रकार आप अपने पेमेंट की सारी डिटेल जान सकते हैं। आपने लेटर ऑफिस नंबर, vendors को कितने पैसे कहाँ दिए तथा कितना पैसा आपके account में बचा है, ये सभी चीज़ें जान ली हैं।